Welcome to S Pandey YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आप लोगों को क्लास 10th, क्लास ट्वेल्थ तथा कंपटीशन के जो तैयारी कर रहे हैं छात्र, उसके लिए मैं महत्वपूर्ण question ethyl alcohol ethyl alcohol की बारे में विस्तृत जानकारी प्रदान कराने जा रहा हूं, जो कि आप लोग के लिए काफ़ी उपयोगी होगी। सबसे पहले देखिए, ethyl alcohol, इसका रासायनिक सूत्र C two H five O H होता है। चूँकि ये alcohol, एल्केनॉल, alcohol का ग्रुप का होता है तो हम जानते हैं उसका सूत्र होता है C N H two N plus one O H होता है। तो ये एल्किल समूह का ये सदस्य है, एल्किल समूह का सदस्य है, इसलिए चूंकि इथाइल है तो एन बराबर टू होगा तो सी टू एच दो गुना दो चार एक पाँच, C two H five O H. तो याद रखिएगा इसका रासायनिक सूत्र C two H five O H होता है। इसका alcohol या इथेनॉल कहा जाता है। याद रखिएगा ethyl alcohol को alcohol भी कहा जाता है या एथेनॉल भी कहा जाता है ethyl alcohol का। यह एक रंगहीन, ध्यान दीजिएगा, यह एक रंगहीन द्रव है और जो अत्यधिक ज्वलनशील है, जो बहुत ही ज्वलनशील होता है। आप लोग देखते हुए सैनिटाइजर में इस प्रयोग किया जाता है, आप लोग alcohol का उसमें देखते होंगे ये रहता है, हाथ में लग जाने में जरा सा यदि सलाई मार दीजिएगा तो तुरंत जल जाएगा, समझे कि नहीं। ethyl alcohol रंगहीन द्रव है और जो अत्यधिक ज्वलनशील है, इसमें रंग नहीं होता लेकिन यह ज्वलनशील भी है। औद्योगिक दृष्टिकोण से इसका उत्पादन किण्वन विधि के द्वारा किया जाता है। औद्योगिक दृष्टिकोण से यानी उद्योग में औद्योगिक दृष्टिकोण से इसका उत्पादन जो किया जाता है, इसका जो निर्माण किया जाता है, किस विधि के द्वारा किया जाता है? किण्वन विधि के द्वारा। आप लोग से ऑब्जेक्टिव में पूछेगा कि औद्योगिक दृष्टिकोण से ethyl alcohol का निर्माण किस विधि द्वारा किया जाता है, तो किण्वन विधि के द्वारा किया जाता है। ethyl alcohol का जो उपयोग किया जाता है, देखिए कहाँ कहाँ ethyl alcohol का जो उपयोग किया जाता है, ध्यान दीजिएगा, मोटर एवं हवाई जहाज़ों में ईंधन के रूप में, यानी मोटर कार जो चलता है और हवाई जहाज़ों के ईंधन में इसका उपयोग किया जाता है ethyl alcohol का। शराब निर्माण में, शराब बनाने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। पारदर्शक साबुन बनाने में, यानी कुछ ऐसे साबुन होते हैं जिससे कि आर पार दिखाई दे देते हैं, जैसे पियर्स साबुन आप देखते होंगे, पियर्स साबुन में आर पार दिखाई देती है, तो पारदर्शक साबुन बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है ethyl alcohol का। गाड़ियों के रेडिएटर में एंटी फ्रीज की तरह, <coughs> गाड़ियों की जो रेडिएटर होती है उसमें एंटी फ्रीज की तरह में इसका उपयोग किए जाते हैं। ethyl alcohol का ये उपयोग है। उम्मीद था आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। यह आप लोगों को क्वेश्चन पूछी जाएगी परीक्षा में, ethyl alcohol kya hai, इसके उपयोगों का वर्णन करें, तो आप यह लिख देंगे तो अच्छे से अच्छे अंक मिल जाएंगे। Thanks for watching.